हेलो फ्रेंड्स, जय हिंद। स्वागत आपका आपके अपने चैनल HOME TUITION पे। दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं, Haryana Police Constable 2024 के 6000 पदों का नोटिफिकेशन 29 जून को दोबारा रिलीज हुआ और आप 10 जुलाई तक फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। दोस्तों, बहुत सारे बच्चे ऐसे होंगे जो हरियाणा ग्रुप डी में भी सिलेक्ट हो चुके होंगे या जिनका नाम वो सेकंड लिस्ट जो आने वाली है उसमें भी हो सकता है, और ऐसे बच्चे कॉमन भी हो सकते हैं कि जो Haryana Police की भी तैयारी करेंगे और ग्रुप डी में भी सिलेक्टेड हो चुके हैं। तो ऐसे में बहुत सारे बच्चों के दिमाग में कुछ कंफ्यूजन चल रहा होगा, कुछ एक्साइटमेंट होगा कि मेरे को ग्रुप डी में रहना चाहिए या Haryana Police में जाना चाहिए। तो आज की इस वीडियो में हम यही डिस्कस करने वाले हैं कि कौन सी Job आपके लिए बेस्ट हो सकती है, हम कंपैरिजन करेंगे, ठीक है। तो वीडियो को ध्यान से और पूरा देखिए। दोस्तों, अगर आप चैनल पे नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन प्रेस कर लीजिए और किसी प्रकार की लेटेस्ट न्यूज अपडेट को पाने के लिए हमारे Telegram channel को ज्वाइन कर सकते हैं, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। और दोस्तों, वीडियो अगर आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक करके अप्रिशिएट जरूर करिएगा। आइए दोस्तों शुरू करते हैं। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पे बहुत सारे कंपेरिजन हम कर, करने वाले हैं, ठीक है। तो आइए शुरू करते हैं। तो सबसे पहला जो कंपैरिजन होगा, सबसे बड़ा और सबसे पहला जो सबसे बड़ा यहाँ पे डिफरेंस है वो आपकी सैलरी में होगा दोस्तों, ठीक है। देखिए यहाँ पे जैसे Haryana Police की अगर हम बात करें तो कांस्टेबल की जो बेसिक पे है 21,700 है। डीए आजकल 50% हो चुका है, 10,850 ये मिलेगा। एचआरए 16%, मेडिकल अदर्स, ये सारी चीज मिला के दोस्तों आपकी जो Haryana Police Constable में जैसे ही आप ज्वाइन करेंगे ना Haryana Police को, तो आपकी ग्रोस सैलरी बनेगी तैतालीस हजार सत्तर रुपए, फोर्टी थ्री थाउजेंड सेवेंटी रुपए। और काट पीट के दोस्तों यहां पे एनपीएस वगैरह काट पीट के लगभग उनतालीस हजार चार सौ पिचपन से लेके चालीस हजार रुपए आपके हैंड में आ जाएंगे, हाथ में। अब एक बात बताइए, चालीस हजार रुपए की नौकरी आपको आज के टाइम पे अगर कोई बीटेक, एमटेक, पीएचडी भी कर रखी है ना जिसने, उसको भी चालीस हजार रुपए ऑन ज्वाइनिंग नहीं मिलती, ठीक है दोस्तों। एमबीए वगैरह किए हुए बच्चे, आईआईटी किए हुए बच्चे जो प्राइवेट सेक्टर में काम करते हैं, शुरुआती सैलरी बीस हजार, पच्चीस हजार, वो भी तब होती है जब एक्सपीरियंस होता है दोस्तों। और आप एक तो सरकारी नौकरी, दूसरा शुरुआती सैलरी ही बम्पर है, चालीस हजार रुपए आपके हाथ में आ जाएंगे हर महीने दोस्तों, ठीक है। वहीं अगर ग्रुप डी की बात करें तो यहां पे बेसिक पे दोस्तों सोलह हजार नौ सौ रुपए है, तो आपका डीए भी कम हो जाएगा, आठ हजार चार सौ पचास ही मिलेगा। एचआरए यहाँ पे मिनिमम छत्तीस सौ रुपए है, वैसे सैलरी का सोलह परसेंट मिलता है। और ये सारे अलाउंस मिला के दोस्तों जो ग्रोस सैलरी ग्रुप डी की बनेगी वो तीस हजार पांच सौ नब्बे बनेगी और आपके हाथ में लगभग लगभग दोस्तों अट्ठाईस हजार रुपए आएंगे। तो पहला डिफरेंस तो आपको यहीं पे समझ जाना चाहिए। अगर कोई ऐसा बच्चा है कि जिसको सिर्फ नौकरी करनी है, भैया मेरे को आगे कोई खास काम नहीं है, ठीक है, ना ही कुछ अलग करने की कोशिश है। मान लीजिए भैया जैसे डिपार्टमेंट Haryana Police में क्या होता है कि जैसे आप Haryana Police में ज्वाइन कर लेते हैं तो तीन चार साल की जब आपकी रेगुलर सर्विस हो जाएगी तो वहां पे डिपार्टमेंट एग्जाम होते हैं जिनको क्वालिफाई करके आप अपर रैंक पे भी जा सकते हैं, ठीक है, हेड कांस्टेबल बन सकते हैं, एएसआई बन सकते हैं। तो धीरे धीरे जैसे आपकी रेगुलर चार साल की सर्विस हो जाएगी तो आप डिपार्टमेंट एग्जाम देके वो प्रमोट हो जाएंगे। वही अगर बात करें ग्रुप डी में, तो ग्रुप डी में ऐसा सिस्टम फिलहाल बहुत ही कम है दोस्तों कि आपने डिपार्टमेंट एग्जाम दिया और आप सीधा ही मान लीजिए क्लर्क बन गए या सीधा ही अपर लेवल पे चले गए, ऐसा नहीं है, ठीक है। तो पहली चीज तो यह है कि ऐसे बच्चे जिनका आगे कोई विशेष टारगेट नहीं, भैया बारहवीं पास है, ठीक है, बहुत सारे बच्चे आपको पता है सीईटी को वैसे तीन चार साल हो चुके हैं, Haryana Police अब ये जब लग जाएंगे तो अगर मान लीजिए ऐसा बच्चा कोई आगे कोई मेरे को नहीं करना जी, मेरे को नौकरी करनी है बस, संतुष्ट इस चीज से, तो उसको भैया Haryana Police ज्वाइन करनी चाहिए अगर वो फिट है दोस्तों, क्योंकि सैलरी चालीस हजार रुपए आपको मिलेगी। जब तक दोस्तों ग्रुप डी की सैलरी आपकी चालीस हजार रुपए होगी ना, तब तक आप यहां पे साठ हजार पे पहुंच जाओगे, ठीक है। यानी अभी आपको ये डिफरेंस देखो अट्ठाईस हजार और ग्यारह हजार का तो सीधा सीधा है, लेकिन जैसे जैसे आपकी सर्विस आगे बढ़ेगी दोनों ही, मान लीजिए एक बच्चा ग्रुप डी में लग रहा है, दूसरा Haryana Police में लग रहा है, अगर दोनों की जो सर्विस पैरेलल चलती है तो जब तक ये ग्रुप डी वाला चालीस हजार सैलरी पे पहुंचेगा तब तक ये साठ हजार पे पहुंच जाएगा दोस्तों, ठीक है। तो ये डिफरेंस आएगा आगे चल के दोस्तों। तो अगर आपका कोई आगे कोई प्लान नहीं है भविष्य को लेके कि हाँ जी मेरे को नौकरी करनी है, चाहे ग्रुप डी मिल जाए चाहे Haryana Police मिल जाए, तो बेटर ऑप्शन रहेगा Haryana Police दोस्तों, ठीक है। आइए अब बात करते हैं दूसरी बात, सबसे बड़ी बात यहां पे है दोस्तों कि टाइम, टाइम क्या है कि Haryana Police की जो नौकरी आप जानते हो पुलिस की जॉब है, तो पुलिस में तो भैया आपको चौबीस घंटे और सातों दिन आपको अपनी ड्यूटी के लिए तैनात रहना पड़ेगा। कभी भी कोई कॉल आ सकती है, आप चाहे थाने में हो, ट्रैफिक में हो। अब जैसे ट्रैफिक पुलिस में कोई लग रहा है तो भैया बारह घंटे की ड्यूटी आती है, सुबह छह बजे से शाम के छह बजे तक, या आठ घंटे तो मिनिमम आपको करनी ही पड़ेगी, ठीक है। अब आठ घंटे की ड्यूटी अगर कोई ट्रैफिक में खड़ा होकर चौक पे पूरे दिन कर रहा है, इधर से उधर भाग रहा है, ठीक है, और उसके बाद वो घर जाके अपने जो क्वार्टर है वहां पे जाके ये सोचे कि मैं अब कुछ एक्स्ट्रा कर लूंगा, तो पॉसिबल नहीं है, ठीक है। दूर से देखने में अच्छा लगता है, हद से हद एक घंटा डेढ़ घंटा आप निकाल लोगे, वो भी जबरदस्ती, ठीक है, क्योंकि सुबह का रूटीन होता है, फिर आपको ड्यूटी जाना होगा, शाम को थक हार के आओगे तो खाना वगैरह खाओगे कि पढ़ाई में लगाओगे, क्या करोगे दोस्तों, ठीक है। तो ये यहाँ पे आपको ये सोच के जाना है। ऐसा बच्चा जिसको लग रहा है कि मेरे को थोड़ी सी एक नौकरी लग जाए, और मैं फिर आगे सीजीएल वगैरह की, सीपीओ की तैयारी करूंगा या यूपीएससी की तैयारी करूंगा या अपर लेवल की मैं तैयारी करूंगा, तो उनके लिए यहाँ पे जो चॉइस रह सकती है वो रह सकती है ग्रुप डी। ग्रुप डी में जैसे मान लीजिए आप स्कूल में पीएन लग रहे हैं, तो भैया स्कूल कब लगती है? गर्मियों में 8 से लेकर 2 बजे तक, यानी 6 घंटे आपको ड्यूटी करनी होगी। अब सुबह आप 8 बजे जा रहे हो स्कूल में, 2 बजे आपकी छुट्टी हो जाएगी, उसके बाद अगले दिन 8 बजे ही आपको स्कूल में जाना है, तो अच्छा खासा आपके पास टाइम रहेगा स्टडी करने का। और स्कूल में भी इतना भारी काम नहीं होता कि वहां पे बैठ के आप पढ़ सकते हो। लेकिन अगर ट्रैफिक पुलिस में आपका नंबर आ रहा है तो भैया ट्रैफिक में खड़े खड़े पढ़ थोड़ी सकते हो। आपका थाने में ड्यूटी है मान लीजिए, तो भैया थाने में बैठे बैठे आप लोगों की समस्याएं सुनोगे, लोगों के जो बीच में जाओगे, क्योंकि कहीं भी कोई हादसा हो जाता है तो तुरंत पुलिस को फोन किया जाता है, तो वहां पे आप उनकी सॉल्यूशन को हल करोगे कि अपनी पढ़ाई करोगे। ठीक है दोस्तों, तीसरी चीज यहां पे यह है कि जैसे मान लीजिए आप बेलदार लग गए इरिगेशन डिपार्टमेंट में, तो भैया नहर आ रही है तो ड्यूटी लगेगी। अब नहर पे बैठे बैठे भी आप पढ़ सकते हो, ड्यूटी के दौरान भी पढ़ सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। आजकल मोबाइल का जमाना है, मोबाइल निकाल के आप ड्यूटी की मतलब नहर की रुखाली भी कर लो और मोबाइल में ऑनलाइन क्लास भी ले लो। लेकिन क्या एक पुलिस का जवान ट्रैफिक में खड़े खड़े मोबाइल चला सकता है? नहीं चला सकता। ठीक है दोस्तों, आप मान लीजिए डीसी एसपी ऑफिस में आपकी ड्यूटी लगी हुई है, कांस्टेबल, ठीक है, और आप सिक्योरिटी गार्ड में वहां पे हैं, तो क्या वहां पे ड्यूटी करते करते आप मोबाइल लगा के भैया कोर्स मतलब मैथ की, रीजनिंग की या जीके की कोई भी क्लास अगर आपको देखनी हो, मान लीजिए आप ये प्लान कर रहे हो कि Haryana Police में लगने के बाद मैं आगे सीजीएल की तैयारी करूंगा, सीपीओ की तैयारी करूंगा, मैं अपर लेवल पे जाऊंगा, तो आप मुझे बताइए कि एसपी ऑफिस में एक बाहर खड़ा कांस्टेबल क्या वहां पे अपने कोर्स को कंप्लीट कर पाएगा ड्यूटी के दौरान? नहीं कर पाएगा। और ड्यूटी कितने की है? मिनिमम मिनिमम 8 से घंटे, और बढ़ सकती है 10 घंटे 12 घंटे की ड्यूटी हो जाती है। और उसके बाद आप कमरे पे जाएंगे तो थक हार के सोना ही होगा, 8 घंटे की नींद भी जरूरी होती है, तो 1-2 घंटा मिलेगा आपको पढ़ने के लिए, और उतना काफी नहीं है। ठीक है, तो ये चीज आपको कम, हाँ वो बात अलग है कि भैया आपने कुछ एग्जाम्पल पढ़ रखे हैं जी, कांस्टेबल है वो आईएएस भी बन गया, तो कांस्टेबल आप उसको देखोगे ड्यूटी क्या कर रहा है, वो क्लर्क की ड्यूटी कर रहा होगा या रनिंग की ड्यूटी कर रहा होगा, जो रनर होते हैं, जो एसपी ऑफिस के जो पर्सनल असिस्टेंट होते हैं वो होंगे। ठीक है दोस्तों, तो वहां पे टाइम मिल जाता है। लेकिन अगर सिक्योरिटी गार्ड में है, ट्रैफिक में है, थाने में है, पेट्रोलिंग में है, दुर्गा वो जो डायल 112 में लगी है आपकी ड्यूटी, तो फिर तो पॉसिबल ही नहीं है। अगर आपका पीएससी में भी ड्यूटी लगी हुई है तो वहां पे थोड़ा सा टाइम मैनेज हो सकता है कि भैया 4 घंटे की ड्यूटी करी, फिर 8 घंटे बाद आपकी ड्यूटी आएगी, तो उसमें थोड़ा सा एडजस्ट हो सकता है, लेकिन वहां भी इतना नहीं हो पाएगा और वो ड्यूटी आपकी फिक्स नहीं होगी, बार बार आपकी चेंज होती रहती है दोस्तों। ठीक है, तो पहला डिफरेंस तो यहां पे आएगा सर्विस का।
ठीक है, सर्विस का ये डिफरेंस है कि भैया आप मान लीजिए एनिमल अटेंडेंट ही लगे हैं, ठीक है, एनिमल डिपार्टमेंट में आप अटेंडेंट लगे हैं जी, तो वहां पे डॉक्टर के साथ रहना है। वो डॉक्टर भी आजकल नौ बजे आते हैं, दो बजे चले जाते हैं, पांच से छह घंटे की ड्यूटी करनी है, अगले दिन नौ बजे ही आपको आना है, तो अच्छा खासा टाइम मिल जाएगा। और भैया एनिमल अटेंडेंट अगर आप लगे हैं तो भैया चौबीस घंटे तो वहां भैंस आती नहीं है। ऐसा भी होता है कि कभी कभी तो कोई भैंस ही नहीं आ रही है, आती है तो कभी एक दो, कभी एक दो आ गई, है ना, तो वहां पे भी आप टाइम मैनेज कर सकते हो अपनी पढ़ाई के लिए। तो ऐसे बच्चे जिनको भैया आगे जाके तैयारी करनी है कि मेरे को सीजीएल निकालना है, सीपीओ निकालना है, अगर आपकी अभी उम्र बची हुई है या आप सेंटर की जॉब में जाना चाहते हैं तो ग्रुप डी यहां पे बेटर रहेगा। और अगर आप सोच रहे हो कि मेरे को बस आगे कुछ नहीं करना, मेरे को नौकरी मिल जाए पुलिस की, सबसे बड़ा डिफरेंस सैलरी का। उसके बाद नंबर दो पे आता है रेपुटेशन। पुलिस की रेपुटेशन सबसे ज्यादा होती है, ठीक है दोस्तों। अगर आप हरियाणा सीईटी ग्रुप सी के तहत क्लर्क लग रहे हैं और एक Haryana Police Constable लग रहे हैं, तब भी सैलरी भी पुलिस की ही ज्यादा रहेगी और रेपुटेशन भी पुलिस की ही ज्यादा रहेगी। तो रेपुटेशन का खेल है, सैलरी का खेल है। और दूसरा, ऐसा कोई बच्चा भाई आगे मेरा कुछ करना नहीं है तो आप पुलिस में जा सकते हो, जिसको करना है वो ग्रुप डी में आए। तीसरी बात, ऐसा कोई बच्चा जैसे मान लीजिए मेरे को सर साइड इनकम करनी है, मान लो भैया कोई यूट्यूब चैनल चलाना चाह रहा है, कोई सोशल मीडिया साइट चलाना चाह रहा है, कोई इंस्टाग्राम पे कोई ग्रो करना चाह रहा है, या कोई ब्लॉगिंग करना चाह रहा है, कुछ साइट से संबंधित कुछ स्किल है उसके पास स्पेशल की जिसमें मैं टाइम निकाल के अपनी एक्स्ट्रा इनकम निकाल लूंगा, कुछ एक्स्ट्रा बिजनेस करना चाह रहा है, तो भी आपके लिए ग्रुप डी बेटर रह सकती है, क्योंकि पुलिस में रह के आप यूट्यूब चैनल बहुत ही रेयर चला पाएंगे दोस्तों, ठीक है। अगर आप कांस्टेबल है और नए नए भर्ती होके जा रहे हैं तो भैया जाते आप ये नहीं कहोगे सर मेरा तो यूट्यूब चैनल है, मेरे को तो पढ़ाना है, फलाना करना है, मेरे को वीडियो, भैया आपको टाइम एडजस्ट करना पड़ेगा और मोबाइल से शूट करनी पड़ेगी, ब्लॉगिंग वगैरह नहीं कर सकते, ठीक है, क्योंकि पुलिस डिपार्टमेंट के अंदर आप वीडियो बना के भैया ये हमारे हथियार रखे हैं, ये हमारी गार्ड है, ऐसे तो वीडियो बना नहीं सकते, ठीक है। वैसे बनाओगे तो फिर वैसे आपकी क्वालिटी आएगी नहीं। तो अगर आपको अदर्स बिजनेस भी करना है, कुछ एक्स्ट्रा करना है लाइफ में, तो आपके लिए ग्रुप डी बेटर रहेगी, ठीक है दोस्तों। इसके बाद आता है कि भैया जो मेडिकल अलाउंस तो दोनों में बराबर ही है, ठीक है। मेडिकल जो सुविधाएं हैं पुलिस में जैसी मिलती हैं वैसी ग्रुप डी में मिलती हैं। बच्चों की पढ़ाई के लिए पैसा, क्योंकि इसमें बेसिक पे ज्यादा है तो इसका परसेंटेज निकालेंगे तो थोड़ी सी ज्यादा हो जाती है, ग्रुप डी में थोड़ी सी कम मिलती है, यानी बाकी सुविधाएं लगभग लगभग दोनों में बराबर हैं, ठीक है। और ग्रुप डी में एक चीज खासियत यह है पुलिस में आपको घर से दूर रहना पड़ेगा, फैमिली को टाइम बिल्कुल ना के बराबर ही मिलेगा। सप्ताह में एक छुट्टी आपको मिलेगी, महीने में दो तीन बार आप घर आ पाएंगे। ग्रुप डी में क्या होगा, आपके नजदीक ही, कई बार तो क्या होता है कि नजदीक गांव में ही ड्यूटी लग जाएगी या आठ किलोमीटर दस किलोमीटर के दायरे में आपकी ड्यूटी लगेगी। जैसे मान लीजिए कोई स्कूल का पीएन है, हायर सेकेंडरी में पीएन है, सुबह जाएगा दोपहर को घर आ जाएगा, ठीक है। लेकिन पुलिस में ऐसा नहीं है कि भैया आप ड्यूटी कर रहे हो। हाँ, मान लीजिए किसी ऑफिस में ड्यूटी लगी है, जैसे किसी को कंप्यूटर वगैरह आती है, तो वो अपना ऑफिस की ड्यूटी ज्वाइन कर सकता है, उसमें दस से पांच बजे तक ड्यूटी रहती है और पांच बजे करा सकता है। लेकिन वो परमानेंट नहीं होता, उसकी फिर बाद में चेंज हो जाती है और सभी को जॉब मिलती भी नहीं है, पुलिस की बात कर रहा हूं। तो यहां पे इस कंपैरिजन से भी देखें तो ग्रुप डी बेटर है कि भैया फैमिली टाइप आप दे सकते हो, सैलरी बशर्ते कम है ग्रुप डी में, लेकिन अगर आपको फैमिली टाइम देना, कोई बच्चा ऐसा मान लीजिए जिसे पढ़ रहा है आगे, मान लीजिए आगे पढ़ना चाह रहा है जी, बीएड करेंगे, एमए करेंगे, तो आप बच्चों को ट्यूशन करा सकते हो घर पे, एक्स्ट्रा किसी कोचिंग क्लास को ज्वाइन कर सकते हो, भैया दिन में अपनी ड्यूटी कर लो या रात को ड्यूटी कर लो, दिन में कोचिंग भी पढ़ा लो, तो वहां से बराबर सैलरी में बराबर ले आओगे। ठीक है दोस्तों, तो कहीं ना कहीं अगर देखा जाए, अगर आप फैमिली टाइम देना चाह रहे हो, भविष्य में कुछ करना चाह रहे हो, आगे की पढ़ाई कंटिन्यू रखना चाह रहे हो, भविष्य में कुछ और प्लान है, कुछ और ड्रीम है आगे, और बस आपको एक बेस चाहिए कि मेरे को एक बार सरकारी नौकरी मिल जाए, थोड़ा सा बैकग्राउंड थोड़ा ठीक हो जाए, तो ग्रुप डी से बढ़िया चॉइस नहीं है। और अगर आप काम कर रहे हो रेपुटेशन पे और एक परमानेंट जॉब की the end है, इसके बाद मुझे तैयारी वैयारी नहीं करनी है, अच्छी सैलरी मिल जाए, रेपुटेशन बढ़िया मिल जाए, तो Haryana Police से भी बेटर कोई जॉब नहीं है दोस्तों। ठीक है, तो ये सारी चीजें मैंने बता दी हैं। उम्मीद करता हूं कि अब आपको समझ में आ गया होगा कि Haryana Police आपको ज्वाइन करना चाहिए या ग्रुप डी ज्वाइन करना चाहिए। ऐसे बच्चे जो ग्रुप डी में लग चुके हैं दस हजार नौ सौ सतानवे में, या सेकंड लिस्ट भी अभी आने वाली है, तो अगर आपका ग्रुप डी में हो गया है और आप चाहते हो कि ग्रुप डी में ही मेरे को रहना है, मान लीजिए Haryana Police का फिजिकल देंगे, सारी चीज करेंगे, फिर मेरिट में आपका नाम आएगा, तो आप किसी और बच्चे का भविष्य खराब कर देंगे। तो अगर आपको ग्रुप डी में ही रहना है तो मेरी आपको सलाह है कि भैया ना तो Haryana Police का फॉर्म अप्लाई कीजिए, ना ही पीएसटी पीईटी में आप वहां पे प्रेजेंट होइए। अगर आपको Haryana Police में जाना ही है कि भैया ग्रुप डी नहीं करनी, मेरे को Haryana Police में जाना है, तो डिसीजन लेके ही आप Haryana Police में शामिल होइए। मेरा आपको पर्सनल ये सलाह है दोस्तों, क्योंकि होगा क्या कि आप में से मान लीजिए हजार भी बच्चे ऐसे हैं जो ग्रुप डी में लग रहे हैं और वो आगे जाके Haryana Police की मेरिट में आते हैं और वो ज्वाइन नहीं करते Haryana Police को, क्योंकि बहुत सारे Haryana Police Constable के ऐसे जवान रहे हैं जिन्होंने अभी Haryana Police की नौकरी छोड़ के ग्रुप डी ज्वाइन किया दोस्तों।
सबसे बड़ा कारण है फैमिली। टाइम नहीं मिलेगा पुलिस में आपको, कुछ एक्स्ट्रा करने का काम नहीं मिलेगा, मतलब कुछ कर ही नहीं सकते एक्स्ट्रा। और ये खाली Haryana Police नहीं, कोई भी पुलिस, पुलिस की तो पुलिस ही जॉब है दोस्तों। अगर आपको पब्लिक डीलिंग में इंटरेस्ट है, आप लोगों की समस्याओं को सुनने में इंटरेस्टेड है, लोगों के बीच जाना चाहते हैं, समाज को जानना चाहते हैं कि किस में क्या चीजें होती है, तो आपको पुलिस से बढ़िया जॉब नहीं मिलेगी। लेकिन अगर आप अपने लिए कुछ करना चाहते हैं, भविष्य में आगे बढ़ना चाहते हैं, फैमिली के साथ रहना चाहते हैं और चाहते हैं कि आपके जो बच्चे हैं या भी होंगे जिनकी शादी नहीं हुई है, आप चाहते हैं कि आपके बच्चे आपके सामने ग्रो करें, आप अपने अनुसार उनको अच्छी शिक्षा, अच्छी स्कूल में एडमिशन दिलवा के अच्छी प्रोग्रेस दें, तो फिर ग्रुप डी से बेटर कोई जॉब नहीं है। क्योंकि पुलिस का कर्मी इतना ध्यान बच्चों का नहीं रख पाएगा जितना आप पास में रख के कर सकते हैं। तो आपका क्या विचार है, आपकी क्या टिप्पणी है इस पे कमेंट करके जरूर बताइएगा। और आप Haryana Police में जाएंगे या ग्रुप डी में जाएंगे, ये भी कमेंट करके जरूर बताइएगा। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें हमारे साथ जुड़े रहने के लिए। धन्यवाद, जय हिंद।